हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। सो पहली क्लास में हमने देखा कि वेक्टर किसे कहते हैं, स्केलर किसे कहते हैं, और हमने लास्ट क्लास में पढ़ा कि वेक्टर को आप रिप्रेजेंट कैसे करते हो, how to represent a vector, ठीक है ना। तो मैंने आपको बताया कि आपके पास यदि कोई भी वेक्टर है तो आप उस वेक्टर को एक स्ट्रेट लाइन मानते हो, और ये इसका कुछ इनिशियल पॉइंट होता है और इसका कुछ टर्मिनल पॉइंट होता है। ओके, एक इनिशियल पॉइंट है, एक टर्मिनल पॉइंट है। टर्मिनल पॉइंट का नाम आप यूजुअली बी ले लेते हैं। सो ये कंप्लीट वेक्टर कहलाता है ए बी वेक्टर, जिसका मैग्नीट्यूड होता है मॉड ए बी। ये लेंथ जो है इसका, वेक्टर का जो लेंथ है, कंप्लीट लाइन, इसको कंप्लीट वेक्टर की जो लेंथ है वो क्या रिप्रेजेंट करती है, मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट करती है वेक्टर का, कि वेक्टर के अंदर कितनी ताकत है, वेक्टर के अंदर कितनी ताकत है। अब देखिए, आप ऐसे समझिए कि आपके पास एक ब्लॉक है, आपके पास एक ब्लॉक है, मतलब ये हम क्यों कर रहे हैं, ये हम वेक्टर को समझने के लिए कर रहे हैं, ठीक है ना। अब जैसे मान लो आप एक ब्लॉक है, एक ब्लॉक पे आप दो फोर्स लगा रहे हो, एक फाइव न्यूटन का, एक टेन न्यूटन का है। तो आपने सोचा कि यार मेरे को फाइव न्यूटन का लगाना है। अब फाइव न्यूटन कोई लेंथ तो होती नहीं है कि आप बना दो, वो तो फोर्स है भाई। तो फिर भी आप इस वेक्टर को सॉल्व करने के लिए आपने यहाँ पर एक फाइव यूनिट का, चाहो तो आप फाइव सेंटीमीटर की लेंथ बना सकते हो। ये देखिए, तो आपने यहाँ पे एक फोर्स लगा दिया, लगाया, ठीक है ना। तो है तो फोर्स, बट आपने इस लेंथ को फाइव यूनिट मान रखा है। तो ये फोर्स कितने न्यूटन का है, फाइव न्यूटन का है।
फाइव
क्लियर? और ये देखिए इस तरीके से चल रहा है, इनिशियल पॉइंट ये, फाइनल पॉइंट ये। सिमिलरली बेटा टेन न्यूटन का फोर्स लगाना है तो आप पता है कि आपको टेन न्यूटन बड़ा होता है, तो जस्ट इसकी डबल अमाउंट की लेंथ लेंगे, तो ये हाफ ये हो गया, हाफ ये हो गया, समझने के लिए, है ना। तो आप मतलब कितना हो जाएगा, ये टेन न्यूटन का फोर्स हो जाएगा ऊपर की तरफ जो लग रहा है। ओके, रेदर मुझे यहाँ ना बना करके इसे यहाँ बनाना चाहिए, नहीं बच्चे समझेंगे कि सर आप हाफ क्यों बना रहे हो, तो बेटा ये टेन न्यूटन का फोर्स लगेगा। बोलो क्लियर कि नॉट क्लियर?
हाँ।
तो एक फाइव न्यूटन का ये लग गया, एक टेन न्यूटन का ये लग गया है। तो है तो फोर्स, बट किस फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रहे हैं हमको इसको, स्ट्रेट लाइन में। किसमें रिप्रेजेंट कर रहे हैं बेटा, स्ट्रेट लाइन में।
स्ट्रेट
समझ गए ना। तो वेक्टर में हमको यही करना है। तो जितनी भी क्वांटिटी होती है उनको हमको डायग्रामेटिकली बनाना है, और उन वेक्टर क्वांटिटी के लिए हमको क्या लेना है, एक लेंथ लेनी है। क्या लेनी है, length.
लेफ़्ट
That length is called magnitude, और जो एरो है वो डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है बच्चों, तो आप इसे ओ है, इस एरो हेड को आप ए मान लें।
हाँ।
So what you can write, O vector A का मैग्नीट्यूड कह लो ऐसा, या सिंपली आप ओ ए भी लिख लो बेटा। तो ओ ए क्या कहलाएगा बेटा बोलो, फाइव यूनिट, फाइव यूनिट या फाइव मैग्नीट्यूड न्यूटन में है तो यहाँ पे न्यूटन लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मगर हम ज्योमेट्रिकली सॉल्व कर रहे हैं तो इसको आप फाइव यूनिट कर लेंगे। क्या कर लेंगे बेटा, फाइव यूनिट, क्योंकि क्वेश्चन तो है फिजिक्स का, फोर्स का, बट अब मैथ्स में अप्लाई कर रहे हैं बेटा, तो हमको यहाँ पे फिजिक्स नहीं दिखानी है, अब हमको यहाँ पे मैथ्स दिखानी है।
फाइव
समझ में आ गया। सिमिलरली ओ बी, बेटा इसका नाम बी पॉइंट ऊपर ले लो, ओ बी वेक्टर तो ओ बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कह लो या सिंपली ओ बी कह लो, बेटा कितने यूनिट है बोलो?
टेन
टेन यूनिट है, समझ गए ना? और इस यूनिट को आप अपने ग्राफ पेपर में, अपनी कॉपी में अपने सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर रखा है, तो ये बात आप जानते हैं और क्वेश्चन जानता है। बाद में जब सब कुछ हो जाएगा तो हम वापस किसमें ला देंगे आंसर? न्यूटन में। किसमें ला देंगे?
न्यूटन हाँ
न्यूटन में। आई बात समझ में? चलिए, तो ये ओ ए हो गया, ओ बी हो गया। इन स्मॉल लेटर में भी मैंने आपको बताया कि आप इस वेक्टर को वेक्टर ए मान सकते हो और इसको क्या मान सकते हो आप? वेक्टर बी, स्मॉल लेटर। तो बेटा ये ए का मॉड बन जाएगा, so this may be represented this also, A का मॉड बोलते हैं इसको, और इसको क्या बोलेंगे बेटा? बी का मॉड। बेटा ए के मॉड को सिंपली आप ए भी लिखेंगे, जल्दबाजी में मैं कई जगह बेटा सीधे ए लिखूंगा तो आप समझ जाइएगा कि this is mod यानी कि मैग्नीट्यूड ऑफ ए है। और बी का मैग्नीट्यूड क्या बनेगा बेटा? बी बनेगा। बोलिए कोई दिक्कत तो नहीं ना?
नहीं
चलिए आगे अगला टॉपिक आता है बेटा टाइप ऑफ वेक्टर्स। तो अगला नेक्स्ट टॉपिक है हमारा टाइप ऑफ वेक्टर्स। देखेंगे हम कि वेक्टर कितने टाइप के हुआ करते हैं। Okay, so moving to our next topic, type of vectors. Type of vectors. देखिए बच्चों, टाइप ऑफ वेक्टर्स में सबसे पहला वेक्टर जो हमको रीड आउट करना है वो है बेटा जीरो वेक्टर। क्या है बेटा?
ज़ीरो
जीरो वेक्टर। आप देखिए मेरे पास एक वेक्टर है, ए ए वेक्टर है और ये बी वेक्टर है, इसकी कुछ ना कुछ लेंथ है बेटा, है ना, मतलब इसका कुछ ना कुछ मैग्नीट्यूड है, three unit, four unit, whatsoever. अब बेटा आप इसको छोटा कर रहे हो, बी पॉइंट को क्लोज लाते जा रहे हो, तो ए से बी, बताइए मैग्नीट्यूड बढ़ रहा है कि कम हो रहा है?
बढ़ रहा ए से बी
कम हो रहा भाई, छोटा हो रहा ना, तो मैग्नीट्यूड कम हो रहा है, डायरेक्शन सेम बनी हुई है।
हाँ हाँ
फिर आप बी को और छोटा ले आइए, यहाँ पे ले आए हैं तो मैग्नीट्यूड और कम हो गया। आप बी को ए के ऊपर ले आएंगे जिस वक्त, वहीं पर ए और वहीं पर बी, तो ये आपको एक पॉइंट शेप का दिखाई देगा। बोलिए यस और नो। आपने पहले इसको और छोटा किया, आप कर क्या रहे हैं, आप ए को बी को क्लोज लाते जा रहे हैं और फिर आप ए को बी के ऊपर ले आए, तो ये पॉइंट शेप का हो गया है। अब क्या आप किसी पॉइंट की डायरेक्शन बता सकते हैं कि कहाँ जा रहा है ये पॉइंट?
नहीं
इसको देख के ये नहीं कह सकते हो कि ये इधर जाएगा या इधर जाएगा या इधर जाएगा या इधर जाएगा, ये कहीं भी जा सकता है। तो बेटा ये जो वेक्टर होता है जिसकी कहानी ए पे शुरू होती है और ए पे ही ख़त्म हो जाती है, इनिशियल पॉइंट भी ए है और टर्मिनल पॉइंट भी बी ए के ऊपर ही घुस चुका है, हाँ या ना? तो इसको बोलते हैं बेटा जीरो वेक्टर। क्या बोलते हैं इसको बेटा?
ज़ीरो
तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ए ए वेक्टर कह लो, that is equal to zero vector. Clear हो गया बेटा?
हाँ
जीरो वेक्टर। कोई पूछे जीरो वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है, बहुत ही सिंपल है बेटा, जीरो यूनिट, कोई मैग्नीट्यूड नहीं होता है, यानी वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना होता है?
ज़ीरो
जीरो यूनिट। दूसरी बात करते हैं बेटा, इसकी डायरेक्शन क्या होती है? इसकी डायरेक्शन बेटा देखिए वेक्टर कहीं भी जा सकता है, समझ में नहीं आ रहा है, इसलिए इसकी डायरेक्शन होती है अनडिटरमाइंड या not defined. क्या होती है बेटा?
Not defined
not defined, इसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा कि इसकी जो है डायरेक्शन not defined.
कहिए कोई प्रॉब्लम है क्या? यहाँ पर इसकी डायरेक्शन नॉट डिफाइंड, मतलब इसकी कोई डायरेक्शन नहीं दी जा सकती है। चलिए अगला कंसेप्ट पढ़ते हैं बेटा, co initial and co terminus vector. Second, co initial vector. बहुत सरल है समझना को इनिशियल वेक्टर। ऐसे वेक्टर जो एक ही कॉमन पॉइंट से ओरिजिनेट होते हैं उन वेक्टर को हम क्या बोलते हैं बेटा? को इनिशियल वेक्टर। समझ में आ गया बेटा? ऐसे वेक्टर जो एक ही पॉइंट से ओरिजिनेट होते हैं इनको हम को इनिशियल वेक्टर कहते हैं। ठीक है, क्या कहलाते हैं ये? को इनिशियल वेक्टर। और दूसरा को टर्मिनस है बेटा, तीसरा को टर्मिनस, मतलब इनके इनिशियल पॉइंट सेम होते हैं। क्या होते हैं बेटा?
Initial point
initial point same होते हैं।
same
ठीक है, एक बहुत मजे की बात बता रहा हूं बच्चों मैं आपको, आप किसी भी वेक्टर की एक्शन लाइन मन चाहे बढ़ा सकते हो या घटा सकते हो। ये लाइन ऑफ एक्शन है बेटा इसकी, ऐसे ये देखिए ये इधर की ओर से आ रहा है, समझ गए ना? मतलब डायरेक्शन को रियलाइज करने के लिए आप इसको चाहो तो जितना पीछे बढ़ा सकते हो और चाहो तो जितना आगे आप बढ़ा सकते हो, बट मैं क्या बोल रहा हूँ, डायरेक्शन को रियलाइज करने के लिए। ठीक है बेटा, जैसे ये देखिए ये एक वेक्टर है तो इसकी लाइन ऑफ एक्शन क्या बनेगी बेटा? ये बनेगी। क्लियर है? और इस वे में आपको इन दोनों वेक्टर के बीच का एंगल भी दिख रहा है। ये देखिए ये दोनों वेक्टर के बीच का एंगल थीटा यहाँ है तो यहाँ भी कितना होगा बेटा? थीटा। समझ में आया?
हाँ।
तो हम क्या पढ़ने वाले हैं? हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट है को टर्मिनस वेक्टर। तो को टर्मिनस वेक्टर का मतलब है बेटा जिनके टर्मिनल पॉइंट सेम हो। ये देखिए बेटा पहले के इनिशियल सेम थे और इनके क्या है बेटा? टर्मिनल पॉइंट क्या है?
Same.
सेम है। समझ गए? तो ये एक ही पॉइंट पर आकर के मिल रहे होते हैं, समझ गए ना? तो इनको हम क्या बोलते हैं? को टर्मिनस वेक्टर। क्लियर है?
Clear.
और बेटा इनके लिए एक वर्ड और यूज कर सकते हैं कॉमनली दोनों के लिए जो एक ही पॉइंट से जाते हो बेटा, दोनों ही हैं तो इनको हम यूज करते हैं कंकरेंट वेक्टर। क्या बोलते हैं बेटा?
Concurrent.
कंकरेंट। जैसे दो से दो लाइनें जो होती हैं, दो लाइनें इंटरसेक्टिंग लाइन होती है, बट जब दो से ज़्यादा तीसरी लाइन आ जाती है ना तो इनको हम बोलते हैं कंकरेंट लाइंस। कौन सी लाइन बोलते हैं?
Concurrent.
हाँ, तो बेटा ये भी सारे के सारे कंकरेंट वेक्टर ही तो हैं, क्योंकि दो से तो ज़्यादा ही हैं, तो ये कंकरेंट वेक्टर की कैटेगरी में भी दोनों आते हैं।
हाँ।
कौन? को इनिशियल और को टर्मिनस। बोलो क्लियर है कि नॉट क्लियर है?
क्लियर।
हाँ, तो ये को कंकरेंट वेक्टर कह लो। अब इसमें दो केस बन सकते हैं, को इनिशियल और को टर्मिनल। क्लियर है? नेक्स्ट डिस्कस करते हैं बेटा इक्वल वेक्टर।
अगला टॉपिक है इक्वल वेक्टर्स। तो बेटा वेक्टर में दो ही चीज़ होती हैं, एक होती है मैग्नीट्यूड, एक होती है डायरेक्शन। अगर मैग्नीट्यूड भी इक्वल हो गया और डायरेक्शन भी इक्वल हो गई तो फिर बचा क्या? जैसे ये वेक्टर ए है बेटा, ये वेक्टर बी है, क्या दोनों वेक्टर एक दूसरे के डायरेक्शन इक्वल है कि नहीं है?
है।
है। और दोनों के मैग्नीट्यूड क्या इक्वल है? दोनों के मैग्नीट्यूड भी क्या है? इक्वल है। सो वी कैन से कि दोनों की डायरेक्शन भी इक्वल है और दोनों के मैग्नीट्यूड भी इक्वल हैं। सो हम कह सकते हैं कि vector A equal to vector B, both are equal, both are equal.
B equal
क्या इक्वल होना चाहिए? पहला चीज मैग्नीट्यूड इक्वल होना चाहिए। क्या इक्वल होना चाहिए बेटा? मैग्नीट्यूड, मतलब ए का मॉड, ए का मैग्नीट्यूड इक्वल टू बी का मैग्नीट्यूड, और you can write A equals to B. And second बेटा इनका डायरेक्शन भी इक्वल होना चाहिए। डायरेक्शन भी क्या होना चाहिए?
इक्वल।
इक्वल। क्लियर है? ओके। अब देखिए डायरेक्शन इक्वल होने को लेकर के दो चीज़ें हो सकती हैं। डायरेक्शन इक्वल जब होती है बेटा तो हम लिखते हैं डायरेक्शन जब इक्वल होती है तो ऐसे वेक्टर जिनकी डायरेक्शन इक्वल होती है उनको हम बोलते हैं पैरेलल वेक्टर। क्या बोलते हैं बेटा?
पैरेलल।
हाँ, तो यहाँ पे ए और बी जो है बेटा वो कैसे वेक्टर हैं? पैरेलल वेक्टर हैं। समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ।
देखो बेटा ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है, ठीक है ना। ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है। क्या ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं?
नहीं।
नहीं कर रहे हैं, तो ये कैसे वेक्टर हैं?
पैरेलल।
पैरेलल वेक्टर। समझ गए ना? तो पैरेलल होने चाहिए, साथ ही मैग्नीट्यूड अगर इक्वल होगा तो भी अभी इक्वल होंगे। अभी क्या है, दोनों इक्वल हैं? नहीं है, दोनों इक्वल नहीं है, क्योंकि बी का मैग्नीट्यूड बड़ा है और ए का मैग्नीट्यूड छोटा है।
नहीं।
यस और नो? ए का मैग्नीट्यूड छोटा है, आप इसको बी ग्रेटर देन ए भी लिख सकते हो।
यस।
तो अभी ये पैरेलल तो है मगर इक्वल नहीं है। बट इन केस अगर बेटा दोनों के दोनों के डायरेक्शन भी इक्वल हैं, दोनों के डायरेक्शन भी इक्वल हैं बेटा, और दोनों के मैग्नीट्यूड भी इक्वल हैं, ये देख लीजिए, ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, तो अब डायरेक्शन भी इक्वल है यानी पैरेलल भी है, बोलो हाँ है ना।
हाँ।
और दोनों क्या है, मैग्नीट्यूड भी इक्वल है यानी ए इक्वल टू बी। तो इस रिजल्ट से हम लिख सकते हैं कि vector A equal to vector B, ये मैग्नीट्यूड हो गया, ये डायरेक्शन हो गया।
B.
क्लियर?
क्लियर।
एक और कैटेगरी बनती है इसमें बेटा, देखिए ये है वेक्टर ए और ये है वेक्टर बी, ठीक है। बताइए क्या दोनों वेक्टर इक्वल हैं कि नहीं है?
पैरेलल है और
हाँ, पैरेलल तो पैरेलल नहीं कहलाएंगे बेटा, ये पैरेलल के अंदर की कैटेगरी है एंटी पैरेलल। क्या है बेटा? तो इस बार बेटा दोनों के मैग्नीट्यूड तो इक्वल हैं, दोनों के मैग्नीट्यूड इक्वल हैं, मगर दोनों की डायरेक्शन इक्वल नहीं है, एंटी पैरेलल है।
एंटी पैरेलल। डायरेक्शन इक्वल नहीं।
क्या है बेटा ये?
एंटी।
समझ गए ना? तो अगर आप वेक्टर के कंसेप्ट की बात करोगे तो मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता हूँ, these are not parallel to B. समझ गए ना? ये कैसे हैं? एंटी पैरेलल। क्या है बेटा? तो क्या ऐसे वेक्टर को हम क्या बोलते हैं बेटा?
Anti parallel.
ऐसे वेक्टर को हम बोलते हैं अपोजिट वेक्टर। क्या बोलते हैं बेटा?
Opposite.
अपोजिट वेक्टर। समझ में आया कि नहीं आया?
आ गया।
ऐसा वेक्टर कहलाता है अपोजिट वेक्टर। तो बेटा बी जो है ए का अपोजिट है, तो इस समय बेटा वेक्टर बी जो है वेक्टर ए के इक्वल नहीं होगा, रेदर वेक्टर बी जो होगा वो कहलाएगा नेगेटिव ऑफ वेक्टर ए, क्योंकि बेटा नेगेटिव साइन शो करता है कि इसकी डायरेक्शन अपोजिट है। समझ में आ गया कि नहीं आया?
आ गया।
क्योंकि भैया बी और ए दोनों के मैग्नीट्यूड तो इक्वल है, रही बात किसकी डायरेक्शन की, तो ये देखिए vector B is negative of vector A, तो इसी को अपोजिट वेक्टर बोलते हैं और इसी को हम क्या बोलते हैं? नेगेटिव वेक्टर। समझ में आया कि नहीं आया?
आ गया।
इसी को हम क्या बोलेंगे? नेगेटिव वेक्टर। मतलब माइनस साइन किसको शो करता है? एंटी पैरेललिटी को। किसको शो करता है?
Anti parallel.
क्लियर आ गया समझ में?
हाँ।
So this is called negative of a vector, negative of a vector.
vector.
तो यदि मैं थोड़ा और इसको एलाबरेट करूं बेटा, तो यदि मेरे पास एक वेक्टर है बेटा पी से लेके क्यू, तो मैं एक यदि अपोजिट डायरेक्शन में बेटा यदि मैं वेक्टर कहूँगा तो ये बनेगा क्यू से लेके पी। तो बेटा मैं कह सकता हूँ कि Q P vector is equal to P Q vector. क्या सही लिखा है?
हाँ।
गलत, बिल्कुल। क्यू पी वेक्टर अपोजिट नहीं है बेटा पी, सॉरी इक्वल नहीं है बेटा पी क्यू वेक्टर के, गलत लिखा है ये। एक माइनस साइन लगाइए ना सर, नेगेटिव वेक्टर है ये।
अच्छा।
कैसा वेक्टर है?
नेगेटिव।
मैग्नीट्यूड थोड़ा ना वेक्टर लगा है भाई, तो वेक्टर अपोजिट नहीं दिख रहा आपको?
हाँ।
समझ में आ गया? तो P Q vector is negative of Q P, Q P vector. हाँ, अगर आप मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं कि दोनों की लेंथ, समझ में आया, तो दोनों की लेंथ क्या होगी? इक्वल होगी, बिल्कुल सही बात है भाई। आप, आप जहाँ पे बैठे हैं आप वहाँ से भोपाल चले जाइए और भोपाल से यहाँ आ जाइए, तो दोनों की लेंथ क्या होंगी? इक्वल, मैग्नीट्यूड दोनों के इक्वल होंगे, मगर डायरेक्शन वाइज तो दोनों अलग अलग है ना भाई।
हाँ।
ये और नो?
यस।
क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो ये कंसेप्ट कहलाता है हमारा बेटा, क्या कहलाता कंसेप्ट ये हमारा?
नेगेटिव वेक्टर।
बिल्कुल सही, इस कंसेप्ट को हम कहते हैं नेगेटिव वेक्टर। अगला आता है बेटा कोलिनियर वेक्टर। क्या आता है बेटा?
कोलिनियर।
कोलिनियर वेक्टर। ये देखिए कोलिनियर वेक्टर, कोलिनियर वेक्टर। अगर कई वेक्टर हैं और उनकी लाइन ऑफ एक्शन सेम है, क्या बोल रहा हूं मैं? लाइन ऑफ एक्शन सेम है, समझ में आया? तो ऐसे वेक्टर को हम क्या बोलेंगे? कोलिनियर वेक्टर। आइए देखते हैं बेटा क्या है। एक ब्लॉक रखा हुआ है बेटा, एक ब्लॉक रखा हुआ है। अब यहाँ पर बेटा एक रस्सी डली हुई है और यहाँ से पकड़ करके एक बच्चा खींच रहा है इसको, ठीक है, एक बच्चा खींच रहा है इसको, मान लो बेटा 10 न्यूटन से।
हाँ।
कहाँ से खींच रहा है?
दस।
10 न्यूटन से। एक और रस्सी डली हुई है सामने की ही तरफ, या इस बच्चे को ही पकड़ के एक दूसरा बच्चा और भी खींच रहा है, उसका खुद का फोर्स कितने न्यूटन है? 20 न्यूटन। समझ में आना? मतलब बच्चे को पीछे से पकड़ के कमर से और दूसरा बच्चा भी खींच रहा है। बोलो यस और नो।
हाँ।
तो ध्यान से देखिए, दो वेक्टर यहाँ पे जनरेट हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं? हो रहे हैं कि नहीं हो रहे?
और
और दोनों की लाइन ऑफ एक्शन सेम है कि नहीं है?
है।
यस और नो। तो ऐसे वेक्टर जिनकी लाइन ऑफ एक्शन सेम होती है, एक ही लाइन में अटैक करते हैं, उन वेक्टर को हम क्या बोलते हैं? कोलिनियर वेक्टर।
वेक्टर।
समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ।
कोई दिक्कत?
नहीं।
और कोलिनियर वेक्टर है यहाँ पे। बेटा ये भी हो सकता है कि यहाँ पर भी एक वेक्टर एक्ट करे, समझ गए, उल्टे साइड में।
हाँ।
तो कोलिनियर वेक्टर में बेटा दो केस होते हैं। अगर सारे वेक्टर एक ही डायरेक्शन में हैं, समझ गए ना, तो उनको हम बोलते हैं लाइक वेक्टर्स। क्या बोलते हैं बेटा?
लाइक
लाइक वेक्टर्स। समझ में आ गया? तो जैसे ये वेक्टर ए है और ये वेक्टर बी है, ये सारे के सारे एक ही डायरेक्शन में होंगे, समझ में ना। तो आप क्या लिखोगे लाइक वेक्टर्स में? और they are parallel, they are parallel.
parallel.
ये वेक्टर ए जो होगा वेक्टर बी के पैरेलल होगा। देखो एक ही डायरेक्शन में एक्ट कर रहे हैं। मगर बेटा ये देखा आपने, पहले ये देखा वेक्टर ए यहाँ पे था, ये वेक्टर ए मान लिया और ये वेक्टर बी मान लिया, दोनों सेम डायरेक्शन में थे। बट यदि बेटा ये देखो तो ये अपोजिट डायरेक्शन में है, सी डायरेक्शन। समझ में आ गया ना? तो है तो कोलिनियर क्योंकि एक ही लाइन पे एक्ट कर रहे हैं, लाइन ऑफ एक्शन अभी भी सेम है, मगर ये बेटा क्या होगा?
हाँ।
अनलाइक वेक्टर। क्या होगा बेटा?
अनलाइक वेक्टर।
अनलाइक वेक्टर। समझ में आ गया? इसे हिंदी में कहते हैं विषम सदिश सदिश, विषम दिश सदिश, यानी जिनकी दिशाएँ विषम यानी कि अलग-अलग होती हैं। तो अब देखिए क्या हालात हैं भाई साहब, वेक्टर ए यहाँ लग रहा है परंतु वेक्टर सी यहाँ लग रहा है। बोलिए, है तो एक लाइन में, इनकी लाइन ऑफ एक्शन एक ही है, मगर डायरेक्शन क्या है?
हाँ।
अलग-अलग। तो कोलिनियर है? जी हाँ है, अभी भी कोलिनियर है। ऊपर वाला भी कोलिनियर था, मगर कोलिनियर के दो केस हैं, एक में लाइक और दूसरे में अनलाइक। आया समझ में कि नहीं आया?
हाँ।
तो कोलिनियर में दो केस हो जाते हैं, ठीक है ना, कोई दिक्कत? हाँ, तो ये हो गए हमारे पास कोलिनियर वेक्टर और non collinear vector. Line of action same होगी, सॉरी, जिनकी लाइन ऑफ एक्शन सेम होगी उनको हम क्या बोलेंगे? Collinear vector.
Collinear vector.
Collinear vector के अंदर दो सब कैटेगरी हैं, एक है लाइक वेक्टर और एक है अनलाइक वेक्टर।
अनलाइक।
समझ में आ गया?
बेटा जितने भी कोलिनियर वेक्टर होते हैं, अगर लाइक वेक्टर हैं, सारे लाइक वेक्टर पैरेलल होते हैं। जैसे ये मान लीजिए वेक्टर ए है, इसी के ऊपर वेक्टर बी एक्ट कर रहा है और इसी के ऊपर वेक्टर सी एक्ट कर रहा है। वही रस्सा कसी का खेल है, यहाँ एक बच्चा एक बच्चे को दूसरा बच्चा खींच रहा है और दूसरे बच्चे को तीसरा बच्चा यहाँ खींच रहा है। तो ये सारे के सारे वेक्टर आपस में क्या होंगे बेटा? पैरेलल। क्या होंगे बेटा?
Parallel
parallel. मतलब क्या कह सकता हूं मैं, all like vectors are parallel. समझ में आया? All like vectors are parallel. Clear कि not clear?
Clear.
चलिए अब देखिए, ये हो चुका है, ठीक है ना। अब इसको इतना रीड करिए। देखिए अगले टाइप का जो हम वेक्टर पढ़ने वाले हैं उसका जो यूज़ है वो मैथ्स के लिए बहुत ना के बराबर है, उसका यूज़ फिजिक्स के बराबर, फिजिक्स के लिए है, ठीक है ना। तो अगले वेक्टर का टाइप है जिसका नाम है फ्री वेक्टर। क्या नाम है बेटा?
Free vector.
तो हेडिंग बनेगी कि फ्री वेक्टर क्या होता है। देखो बेटा वेक्टर की एक बहुत बढ़िया प्रॉपर्टी होती है फ्री वेक्टर की स्पेशली, कि जैसे ये वेक्टर बेटा यहाँ पे है, ये वेक्टर यहाँ पे है, इसका नाम है वेक्टर ए। आप इसको अगर इस वेक्टर को आप फ्रीली किसी भी एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक इसके पैरेलल ले जाओ, ये बेटा ये देखो, तो अगर ये वेक्टर ए है तो यहाँ पर यदि मैंने सेम मैग्नीट्यूड का वेक्टर बना लिया है तो क्या ये वेक्टर ए कहलाएगा कि अलग कहलाएगा? क्या इसकी डायरेक्शन बदली?
नहीं।
क्या इसका मैग्नीट्यूड बदला? नहीं बदला। तो ये वेक्टर ए है तो ये भी क्या है? वेक्टर ए। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
समझ गए ना? जैसे बिल्कुल कि जैसे मान लो बेटा हाईवे लेन पे आ, आपके पास में हाईवे लेन है, तो अगर ये रूट भी कटनी टू भोपाल जा रहा है, यस और नो, तो हाईवे लेन में अगर फोर लेन हाईवे है तो बेटा यहाँ वाला रूट भी जो होगा वो कहाँ जाएगा? कटनी टू भोपाल, यस और नो।
यस।
तो अगर बिल्कुल स्ट्रेट ट्रैक है बेटा, तो अगर ये भी 160 किलोमीटर है बिल्कुल स्ट्रेट ट्रैक, तो ये भी कितने किलोमीटर होगा?
वन
160 किलोमीटर, और दोनों की डायरेक्शन सेम होंगी, होंगी कि नहीं होंगी?
हाँ।
और मैग्नीट्यूड भी सेम है। तो इसी तरीके से आप एक वेक्टर, आपके पास वेक्टर ए है, तो आप इसको यदि यहाँ शिफ्ट कर दोगे तो ये क्या वेक्टर ए सेम मैग्नीट्यूड का वही रहेगा कि बदल जाएगा?
वही रहेगा।
वही रहेगा। अगर आप इसको नीचे पैरेलली शिफ्ट कर दोगे तो वही रहेगा कि बदल जाएगा, क्योंकि ये भी पैरेलल है इसके, और पैरेलल वेक्टर और सेम मैग्नीट्यूड यानी कि इक्वल वेक्टर, तो मतलब ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है। तो ऐसे वेक्टर जिनको आप जो है फ्री स्पेस में कहीं पर भी ट्रांसलेट कर सकते हो बिना उनका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन बदले, ना मैग्नीट्यूड बदलोगे ना डायरेक्शन बदलोगे, ऐसे वेक्टर को बोलते हो फ्री वेक्टर। क्या बोलते हो ऐसे वेक्टर को?
Free vector.
बट कुछ वेक्टर होते हैं जिनको आप नहीं बदल सकते हो, जिनका मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन, समझ गए ना, जिनका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन आप नहीं बदल सकते हो, उनको हम बोलते हैं लोकलाइज्ड वेक्टर। इसमें आप इसको बदल सकते हो, कहीं से भी कुछ भी कर सकते हो, समझ गए ना। एक और एग्जांपल दे देता हूँ फ्री वेक्टर का। जैसे मान लीजिए बेटा ये वेक्टर ए बैठा हुआ है, तो बेटा आप इसको इसके पैरेलल शिफ्ट कर दो, तो बेटा ये भी क्या कहलाएगा, वेक्टर ए ही कहलाएगा। इधर भी शिफ्ट कर दोगे बेटा तो ये क्या कहलाएगा, वेक्टर ए, बिकॉज ये सब फ्री वेक्टर है। क्या है बेटा ये?
Free vector.
बट अब हम अगला वेक्टर पढ़ते हैं, फिजिक्स के लिए काम में आएगा। मैं बार बार कह रहा हूँ ये मैथ्स में इतना इंपैक्टफुल नहीं है। अगला वेक्टर है लोकलाइज्ड वेक्टर। लोकलाइज्ड वेक्टर ऐसा वेक्टर जिसको आप शिफ्ट नहीं कर सकते हो, उसको हम क्या बोलेंगे, लोकलाइज्ड वेक्टर। फॉर एग्जाम्पल बेटा ये ब्लॉक है, ये क्या है, ब्लॉक है। अब इस पर लगने वाला बेटा जो दो फोर्सेस मैं आपको दिखा रहा हूँ, एक फोर्स ये लग रहा है और एक फोर्स ये लग रहा है। बोलो क्लियर? एक बंदा रस्सी यहाँ से पकड़ के यहाँ खींच रहा है F1, और एक बंदा रस्सी पकड़ के यहाँ से यहाँ खींच रहा है। बताइए। अब आप देखिए बेटा, अब आप इसको रस्सी को कहीं और नहीं ले जा सकते हैं, इसलिए एक ऐसा वेक्टर है, लोकलाइज वेक्टर है, ठीक है।